ख़बर शुपी लाई आपकी ख़बार पेज जैसा बस्तिश सदर कोतवाली के कचहरी चोराहे और कोलकाता से दो शातिर नटवरलाल को पुलिस ने अरस्ट किया है इनके उपर पच्चीस पच्चीस हजार का इनाम गोशित था 2016 में बस्ति जिले के सैक्ड़ों लोगों को 15 से 16 करोन का चूना लगा कर फरार हो गए थी पकड़े गए दोनों जालसाज, विकास, सवलदार और तन में मित्रा पश्चिम बंगाल के रहनी वाली ही आपको बता दें सदर कोतवाली में 2016 में दोखा धड़ी का मुकदना दर्ज शुआ था अजया पर लोगों ने यह आरोप लगा था कि कुछ लोगों ने उनके दवारा एक कंपनी में इन्वेस्टमेंट कराने के नाम पर इन लोगों से पैसा लिया और उसके बाद में इनको रिटर्न ने दिया और इनका पैसा लेके वो कंपनी भाग गी है तो एक प्रोग्रेस कल्टिवेशन लिम्टेड नाम से कंपनी के बारे मजानकारी मिली और ये कंपनी ने अपनी जो यूनिट है वो वेस्ट पंगाल के सिंगूर जो डिस्टिक है वहां पे इनोंने स्टाबलिस की थी और तब से इसमें पुलिस लगातार इन लोगों की जाज परताल कर रही थी कि ये लोग कौन है और कहां पर है लेकिन इनका कोई पता नहीं चल पा रहा था कंपनी 2015 में ये कंपनी जो इसकी यूनिट थी उस पर सेवी नय रोक लगा दी थी और ये ताला लगा के ये लोग वहां से भाग गयते अटेजमत्य तीन चैनलों का नाम प्रकास माय उसमें एक व्रकास हबला दार है एक तनमे मित्रा और इंके पतनी की इनके द्वारे बताया गया था और इसकी कई ब्रांच छाइं और इंडियानों ने खोली ती जिसमें बस्ती गोरकपूर संतकवी नगर अंवेडगर नगर आयोध्या जो ये यूपी के डिस्टिक्स थैं इसके अलावा इन्होंने इसको अंद्रा में और आंध्रा में वी काकी नाड़ा में एक बहुत बढ़ी जभी पंध्रामीं पर चीpery और पुरे देश में इसकी ब्रांच औफिस खोलड का लोगों को लोगों को लूबलुभावनी स्कीम का लारच दे कर पाइसाइन वेस्ट कर आधा बस्ती जिले में तीन ओफिस कोल कर, सैक्डों लोगों को अपने जाल में फसा कर, सोला करोण इंवेस्ट करा लिये लेकिन जब पैसा रिटर्न करने का समय आया, तो कमपनी के ओफिस को बंद करके फरार हो गए इस तरह से देश के कई राज्यों में लोगों की साथ, धोका धड़ी कर कमपनी में जो इंवेस्ट कराया उस पैसे को लोगों को रिटर्न देने की बजाए, सो करोण रुपए से ज़्यादा की संपाती खरीद ली कोलकाता में 87 करोण रुपए Progress Producer Cultivation Limited नाम की कमपनी में लगा दिया कमपनी के नाम कोलकाता में 10 करोण में 13 वीखा जमीम खरीद ली यूपी के अम्बेडकर नगर में 2 करोण कीमत की 8 वीखा जमीम, इसके अरवा कोलकाता में 50 लाग की बेकरी की फैक्टरी खोल दी जब कमपनी ने लोगों का पैसा नहीं लोटाया, तो सेवी में कमपनी को सीज कर दिया जिसके बाद से ये नटवरलाज फरार चल रहे थे, महरहाल अब ये नटवरलाज सलाखों के पीछे पहुच गए है लोगों को अपने मेंद की कमाई वापस मिनने की उम्मीद जगी है पैस्क रिपोर्ट खाबार शूपी